आज की वीडियो में मैं आपको 64 के प्राइम निकालने से पहले आपको पता होना ज़रूरी है कि प्राइम नमबर्स क्या होते हैं वह नमबर जो 1 से डिवाइड हो या फिर अपने आप से डिवाइड हो क्या कहलाते है, प्राइम नमबर कहलाते है, एक्जामपल के लिए 2, 3, 5, 7, and so on, यह कुछ आपके प्राइम नमबर हो, इसके बाद इसमें आपको factors निकालना आना चाहिए अगर आप factors निकाल ले गए तो आपको prime factors अपने आप ही पता चाहिए जाएंगे तो सबसे पहले में इसके factors निकाल लोगा 236, 236, 224 202, 2612, 2612 2816, 2316 83 बंजा 83 इन factors में दिखिए कौन-कौन से number आपके prime number है उन पेटिक कर लिज़े 2, 2, 2 and 83 जी चारो ही prime number है इन prime numbers को आपसे multiply किया जाता है multiply करने के बाद इसका result वही होता है जिसके आपको prime factors निकाल ले होते हैं तो 3 times 2 into 83 आपको 664 हुआ 664 के ही आपको prime factors निकाल ले हैं तो आपको prime factors अब ready है 3 times 2 and 83, 664 के prime factors हुए